तमिलनाडु के मुख्यमंत्री एमके स्टालिन के बारे में अपमानजनक टिप्पणी करने वाले यूट्यूबर saattai duraimurugan को सुप्रीम कोर्ट ने राहत दी है। सुप्रीम कोर्ट ने यूट्यूबर को जमानत दे दी है। कोर्ट ने कहा है कि अगर हम चुनाव से पहले ही सभी को इसी तरह जेल में डालना शुरू कर देंगे तो कल्पना कीजिए कि कितने लोग जेल चले जाएंगे। जस्टिस अभय एस ओका और जस्टिस उज्जवल भुइयां की bench YouTuber A Durai Murugan saattai से जुड़ी हुई याचिका पर सुनवाई कर रही थी। सुप्रीम कोर्ट ने हाईकोर्ट के फैसले को पलट दिया और दोबारा जमानत दे दी। इस जमानत को मंजूर करते हुए सुप्रीम कोर्ट ने इस बात पर जोर दिया कि दुरई मुरुगन विरोध या विचारों की अभिव्यक्ति के माध्यम से अपनी स्वतंत्रता का उपयोग किए बिना ही ढाई साल से अधिक समय से जमानत पे थे। कोर्ट ने कहा कि ये नहीं कहा जा सकता कि उन्होंने स्टालिन का विरोध करके या अपनी बात व्यक्त करके अपनी आजादी का दुरुपयोग किया। साथ ही सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि हमें यूट्यूबर की जमानत रद्द करने के लिए कोई बाध्यकारी कारण नहीं दिखता है, इसीलिए हम जमानत रद्द करने के MadrasHighCourt के आदेश को रद्द कर देते हैं, जमानत देने के पहले के आदेश को बरकरार रखते हैं। सुप्रीम कोर्ट ने यह भी कहा कि अगर भविष्य की परिस्थितियों में ऐसी कार्रवाई की आवश्यकता होती है तो जमानत रद्द करने का विकल्प उपलब्ध रहता है। खास बात यह है कि बेंच ने यह भी साफ किया है कि अगर saattai आजादी का दुरुपयोग करते हैं तो वह जमानत रद्द करने के लिए राज्य की बात सुनने के लिए तैयार है। दुरई मुरुगन को एमके स्टालिन और अन्य के खिलाफ अपमानजनक टिप्पणी करने के आरोप में पुलिस ने गिरफ्तार किया था। इससे पहले MadrasHighCourt ने उन्हें इस शर्त पर जमानत दी थी कि वे दोबारा किसी के खिलाफ अपमानजनक टिप्पणी नहीं करेंगे। लेकिन जून 2022 में तमिलनाडु सरकार ने यूट्यूबर की जमानत रद्द करने के लिए हाईकोर्ट का रुख किया, क्योंकि तमिलनाडु सरकार द्वारा हलफनामा दायर करने के बाद भी आरोपी ने सीएम एमके स्टालिन के खिलाफ अपमानजनक टिप्पणी करना जारी रखा। इसके बाद हाईकोर्ट ने उनकी जमानत रद्द कर दी। इसके बाद यूट्यूबर ने सीधे सुप्रीम कोर्ट का दरवाजा खटखटाया था। Bureau report.